हाई गाई वलकम बैक टू मैं चैनल आईओ यौल आ डूइंग गूड तो आज वीडियो में आपके साथ लिए डियो हूं परपुल हॉल जो कि मैंने परपुल से काफ़ सारे चीज़ें मंगाए हैं skin care के and makeup के and मुझे 50% of में सारी चीज़ें मिलेते अगर आपको देखना है तो वीडियो को पूरा अन्ट तक झरूर देखेए अगर आपको जाना है कि मैने क्या times मंगाए हैं तो वीडियो को पूरा अन्ट तक झरूर तो Christ झानल को सब्सक्राइब करें डबल ऐकन को ज़रू हीट करें, so without wasting anytime let's get started, so जैसे का आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह के box में मुझे receive हुआ है and purple, already मैंने ये सारे ही products को देख लिया था, so आपको इस तरह की individual अलग सी पैग, ये bubble wrap में मिल जाएंगे सारे products आपके, so चलिए मैं आपको one by one करकर बताती ह कि मैंने क्या क्या चीज़े मंगाए है, first जो है ये good wipes का, so ये है good wipes का mulberry glow toner है and इस सारे reviews मैंने यूटूब पे देख थे, so मैंने इसे purchase किया है and देखते है कि ये किस तरह से work करता है, इस की smell थोड़ी सी मुझे लगी, but try करते है कि ये कैसा work करता है, अगर आप इसका subscribe, individual video द देखना चाते हो तो मुझे comment में बताइए, मैं इसका अलग से review आपके साथ share करूँगी, so next product है ये good wipes का activated charcoal deep cleansing face wash and already मैंने इसका video share किया है and मुझे बहुत ही अच्छा लगा, so मैंने इसका repurchase किया है and मैं आपको highly recommend करती हूँ, आप इसे एक बार ज़रू try करे, although मेरी skin जो है oily अच्छा लगता है मुझे and मेरी skin बहुत ही अच्छा से soft and clean होती है and blackheads भी थोड़े थोड़े दूर होते है, so मैं आपको ज़रू recommend करती हूँ, आप इसे एक बार ज़रूर try कर सकते हूँ, so next जो है, next जो है ये helps का goodness rose toner, इसकी review मैंने देखे है, youtube पर बहुत ही अच्छा है, so इसलिए मैंने इसे purchase किया है, so let's see कि ये कैसा है, so मैंने इसे open करकर one time के लिए use किया था, इसकी fragrance जो है, same rose की smell ही है, अगर आप इसका review देखना चाते हो, तो मुझे बताइए मैं आपके साथ इसका full review and demo share करूंगी, so ये भी मुझे just 50% off में ही मिलाता, बहुत ही अच्छी deal इसलिए, so चलिए next देखते, so मैं से try करूंगी, अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं आपको recommend भी करूंगे, and मैंने इस open नहीं किया है, and आप देख सकते हो, ये कुछ इस तरह की packaging में आया है, so next, यहाँ पर मैंने ये 3 lipsticks मंगाए है, जो darling Isabella की तरफ से है, and पर आप shape numbers and ये 8, so ये 3 shades में मैंने मंगाए है, and इसकी जो price है 125 rupees है, but 50% में मुझे 60 या 63 rupees में ये मिली है, जो कि बहुत ही अच्छा लगा मुझे, and आप देख सकते हो colors, ये बहुत ही beautiful सा red shade है, and जैसे का आप इसकी pigment देख सकते हो, totally ये matte lipsticks है, please ignore the background noise, बाहर बच्चे है, and यहाँ पर ये जो था red shade, and यहाँ पर ये देख सकते हो, आप, brownish, newish shade है, बहुत ही प्या, and daytime के लिए काफी perfect shade है, अगर आप इसका सबते हो, तो do let me know in the comment box, and ये जो है, dark, maroonish, and brownish shade है, maroon shade है, and ये shade मुझे काफी अच्छा लगता है, so, ये 3 lipsticks मैंने purchase किये है, so, इसके साथ मुझे ये, हवाना mango का hydrating gel, जो है, free आया है, जिसकी 10 ml quantity है, बहुत ही अच्छा gel है, and इसे मैंने try किया था, बहुत अच्छा है ये, सो, ये एक complimentary gift है, so, next, so, यहाँ पर मैंने ये 6, sorry, 5 potters मंगाए है, skincare potters, क्योंके मैं बहुत चल, DIY वीडियोस आप सभी के लिए लाने वाली हूँ, so, stay tuned, so, देखते हैं, यहाँ पर मैंने ये orange potter मंगाया है, बहुत ही affordable price में मुझे ये मिल गया था, क्योंके 50% off में मिला, तो मुझे just 40, 25, 30 रुपीज का ये, 50 gram का product मुझे मिल गया, and आपको इस तरह की packaging में मिल जाएगा, so, यहाँ पर मैंने ये orange, orange potter मंगाया है, जो के आपकी skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है, and यहाँ पर मैंने ये rose petal powder मंगाया है, जो skin को glowy बनाता है, and इसके DIYs वीडियो बहुत जलाने वाले हैं, अगर आपको देखना है, कि मैं इन powder का यूज करकर DIYs कैसे बनाती हूँ, और किस तरह से यूज करती हूँ, तो मुझे comment करकर ज़रूर बताईए, तो मैं daily basis में, या फिर मेरी regular life में, मैं ये सारे powder's continuously use करूँ, तो यहाँ पर मैंने ये licorice powder मंगाया है, जो skin को whitening करने में काफी help करता है, and यहाँ पर मैंने ये यानी मिटी मंगाया है, जो oil को, oil, जिसकी oily skin है, उसके लिए काफी best है, oil को control करता है, and बहुत ही अच्छा होता है skin के लिए, दाख़दबों को दूर करता है, so sandalwood powder मंगाया है, जो skin को glowy बनाता है, and fair and bright बनाता है, so ये सारे ही powder's जो हैं काफी अच्छे होते हैं, हमारे skin के लिए, अगर आपको देखना है, कि मैं इन सारे powder's को use करकर, किस तरह से एक DIY बनाती हूँ, so मुझे comment करकर जरूर बताइए, ये आप आपके skin के लिए, अपनी body के लिए, बहुत ही अच्छे से use कर सकते हो, and ये बहुत ही अच्छा result भी आपको देगा, so यही थी मेरी आज की वीडियो, ये ही सारे चीज़े मैंने purple.com से purchase किये है, so अगर आपको इन में से कौन सा भी product का अलग से individual आपको review चाहिए, तो मुझे comment करकर जरूर बताइए, so चलिए मैं आपको next video में मिलती हूँ, अभी के लिए bye bye, stay blessed, stay connected, love you all, bye,